आपके तलाक के केस को कितना लंबा खींचा जा सकता है? मान लीजिए पति और पत्नी के बीच में झगड़ा या डिस्प्यूट चल रहा है, तो आपके Divorce का जो केस है, तलाक का जो केस है, वो कितना लंबा खींचा जा सकता है, पति के द्वारा या पत्नी के द्वारा? आपका पहला प्रश्न और साथ ही साथ एक दूसरा प्रश्न जहाँ पर हम पैसों को लेकर के बात करेंगे कि आखिर Divorce का जो केस है वो मुफ्त में भी किया जा सकता है या नहीं। दोनों प्रश्न की जानकारी इस पर्टिकुलर वीडियो में मिलेगी। नमस्कार, आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ। दोनों प्रश्नों को लेकर के चलेंगे, इसके उत्तर ढूंढने की कोशिश करेंगे। बने रहे अंत तक, आपको जानकारी पूरी मिलेगी। चलिए पहले प्रश्न को लेते हैं कि कब तक कितना लंबा पति या पत्नी तलाक के केस को खींच सकते हैं। बार बार अनेकों बार मैंने आपको बताने का किया है प्रयास कि दो तरीके से तलाक होते हैं, एक आपसी सहमति तलाक और दूसरा कॉन्टेस्टेड लड़ झगड़ कर लिया गया तलाक। एक आपसी सहमति, दूसरा लड़ झगड़ कर लिया गया तलाक। आपसी सहमति तलाक को पति या पत्नी ज़्यादा ड्रैग नहीं कर सकते, खींच नहीं सकते, क्योंकि जो टर्म्स कंडीशन होती हैं, जो दोनों के बीच में किसी भी चीज़ को लेकर के जो विवाद था, विवाद को सुलझाने का उन्होंने पहले ही पूरा नक्शा तैयार करके रखा है, रोड मैप तैयार करके रखा है। अब इस कंडीशन पर बच्चे किसके साथ, प्रॉपर्टी कितनी, कौन किसको विजिटिंग एक्सेस राइट देगा, कैसे मेंटेनेंस देना है या नहीं देना है, या जो भी सारे के सारे टर्म्स उन्होंने डिसाइड करके रखे हैं। तो छः महीने का जो पीरियड है वो एक तरीके से मैंडेटरी पीरियड है, लेकिन फिर काफ़ी सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आए, ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के जजमेंट आए, जहां पर बताया कि इस छः महीने के पीरियड को भी वेव ऑफ करके, कम करके ख़त्म किया जा सकता है, बहुत कम किया जा सकता है और एक दो महीने के अंदर भी आपका तलाक हो सकता है। वेविंग के लिए एप्लीकेशन लगाई जाती है जो कूलिंग पीरियड छः महीने है। लेकिन अगर इसको एक्सटेंड करने, खींचने की बात आए, मान लीजिए पत्नी को परेशानी है, वो चाहती है कि वो केस और लंबा खींचे, या पति को दिक्कत है वो और लंबा म्यूचुअल Divorce को खींचना चाहता है, आपसी सहमति तलाक को, तो मैक्सिमम 18 महीने यानी डेढ़ साल तक खींचा जा सकता है। कम से कम एक दो महीने, वैसे छः महीने हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा 18 महीने। अब आते हैं दूसरा प्रकार, लड़ झगड़ कर लिया गया तलाक। पति तैयार है तलाक के लिए, पत्नी तैयार नहीं है, पत्नी तैयार है तलाक के लिए, पति तैयार नहीं। इस कंडीशन पे कितना लंबा खींचा जा सकता है, कह नहीं सकते, कोई स्पेसिफाइड या फिक्स टाइम नहीं है। लेकिन फिर भी जब कभी आप कॉन्टेस्टेड Divorce के लिए जाते हैं, प्रक्रिया आप कितनी भी तेज़ी के साथ में करें, कम से कम आपको एक साल का समय लग जाता है, और ज़्यादा से ज़्यादा की तो आप बात मत कीजिए, लेकिन फिर भी अमूमन ऐसा समझा जाता है कि तीन साल का जो समय है, लगभग ढाई साल, तीन साल या दो से तीन साल का आप समय पकड़ के रखें कि अगर आपकी सारी प्रक्रिया जो है वो ठीक-ठाक चल रही है, सही तरीके से चल रही है, हर महीने ऑन एवरेज अगर आपकी डेट आ रही है तो एक साल में बारह डेट हो गई, दो साल में चौबीस हो गई, तो छत्तीस डेट के पहले, थर्टी सिक्स डेट के पहले आपके examination, cross examination, judgement, final decree तक की जो स्टेज है वो आ जाती है।
तो कितना लंबा खींचा जा सकता है? अगर सही तरीके से आपका केस चला तो दो से तीन साल, और अगर बेवजह का उसको खींचा गया यहाँ से वहाँ से हर तरह से, तो पाँच साल तक खींचा जा सकता है। और भी कई कई मामले में जहाँ पर तारीख लंबी लंबी जा रही है, हस्बैंड वाइफ दोनों बस केस को एक्सटेंड करने की कोशिश कर रहे हैं, या कई बार लीगल टेक्निकलिटीज़ की वजह से, तो वहाँ पर ये पाँच साल से भी ज़्यादा का समय हो जाता है। लेकिन अमूमन बहुत भी आप अगर कोशिश करें तो मैक्सिमम है ये आपकी, लेकिन एक साल से लेकर के दो या तीन साल तक आपका केस ख़त्म हो जाना चाहिए यदि वो सही दिशा में चल रहा है। मैं कॉन्टेस्टेड Divorce की बात कर रहा हूँ। अब अपील जो हाई कोर्ट में होती है वो दूसरा। दूसरे प्रश्न को अगर हम लें तो जहां पर हम पैसों की बात करना चाहते हैं, पैसों की बात इस वजह से क्योंकि जो म्यूचुअल Divorce है वो तो कम पैसों में हो जाता है, लेकिन जो कॉन्टेस्टेड Divorce है उसमें बहुत पैसे लग जाते हैं, समय बहुत लग जाता है, एनर्जी बहुत लग जाती है। तो इस वजह से क्या मुफ्त में भी तलाक किया जा सकता है कॉन्टेस्टेड Divorce या म्यूचुअल Divorce? अगर आप गरीबी रेखा में हैं या आपके घर परिवार में ही कोई वकील है और वो आपका फ्री में केस कर दे तो नहीं कह सकते। तीसरी कंडीशन ये कि या आप अपना केस खुद ही लड़ लें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका मुफ्त में हो जाए, आप अपना केस लड़ सकते हैं। इसके पहले कुछ वीडियो मैंने एक्सप्लेन किया कैसे। लेकिन अगर आप गरीब हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन BPL, उसके अगर आप नीचे हैं, अगर आपकी आजीविका अर्जन के लिए आपको मुसीबत आ रही है, आप ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, इसके साथ ही साथ अगर आप निशक्त जन हैं, आप डिसेबल्ड हैं, तब भी आपको गवर्नमेंट की तरफ से, अगर आप बच्चे या महिला हैं तब भी आपको सरकार की तरफ से, राज्य और केंद्र सरकार की तरफ से विधिक सहायता यानी लीगल एड प्रोवाइड की जाती है, जहां पर आप मुफ्त में भी अपने केस को लड़ सकेंगे। सरकार आपको असिस्ट करती है, मदद करती है, तो आप मुफ्त में भी केस लड़ सकते हैं। कंडीशन तीन, पहला, जो वकील है वो आपका दोस्त होना चाहिए या रिश्तेदार होना चाहिए, या कई वकील होते हैं वो चैरिटी में काम कर देते, ठीक है कि आपके पास पैसे नहीं है देने के लिए, हम मुफ्त में आपका काम कर देंगे, वो दूसरी बात है। दूसरा, या अपना केस आप खुद ही लड़ लें, खुद ही कोर्ट में प्रेजेंट कर लें तो भी आपके पैसे बच जाएंगे। या तीसरा कानूनी जो बात है वो कि लीगल सर्विस अथॉरिटी हर डिस्ट्रिक्ट में होती है, आप उनकी मदद ले सकते हैं, राज्य सरकार आपको मदद करेगी। लेकिन कंडीशन या कि आप गरीब हो, निशक्त जन हो, या बच्चे हों, या बूढ़े हों, बूढ़ों के लिए भी होती है, जो सिक्सटी अबव सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनके लिए भी व्यवस्था की गई है, और साथ साथ में या कि आप महिला हों तो आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। आपको ये दोनों ही प्रश्नों की जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, और सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। साथ ही किसी परेशानी के लिए अगर आप करना चाहते हैं बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करने के बाद आपकी और हमारी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ और सुरक्षित रहें।